हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 का English का मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल देखने वाले हैं और क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे हो, write a character sketch of Wanda Petronski, ठीक है, पेट्रोंस्की। तो यहाँ पर जो होता क्या है कि, अ, ये जो मिलता है character sketch, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और एक ना एक सवाल आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इसके पहले भी हमने character sketch पहला चैप्टर से आप लोगों को लिखवा दिया था, ठीक है। और हम आज ये hundred dresses जो चैप्टर है उसका हम character sketch लिखवाने वाले हैं Wanda का, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। और कैसा लगेगा आज का ये वीडियो आपको प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा और अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। और हंड्रेड लाइक का टारगेट रखें तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि उसके बाद करना क्या है, पहले आप वीडियो देख लो, ठीक है। उसके बाद याद कैसे करना है वो भी हम आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको पढ़ा रहे हैं, पढ़ने का तरीका भी आपको समझाते हैं, क्योंकि समय काफ़ी कम बचा है और काफ़ी कम समय में आप लोग को बहुत कुछ हासिल करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले यहाँ पे कहा जा रहा है कि Wanda Petronski is a Polish girl, ठीक है। वो क्या है, तो ये जो Wanda पेट्रोंस्की जो है वो एक पोलिश लड़की है, who has shifted to America, जो अपने, अ, जो जो है अमेरिका विथ हर पेरेंट्स, है ना, अ, एंड यंगर ब्रदर। अब यहाँ तक पढ़ लेते हैं पहले। उसके बाद इसका कहने का मतलब है कि Wanda पेट्रोंस्की जो थी वो एक पोलिश लड़की थी, लड़की है जो अपने माता-पिता और छोटे भाई के साथ अमेरिका शिफ्ट हो गई है। कहाँ शिफ्ट हो गई है? अमेरिका शिफ्ट हो गई। कितना आसान भाषा है, ठीक है ना। आप यहाँ तक पहले याद कर लेना। उसके बाद यहाँ पे कहा जा रहा है कि she is very kind, she is very kind, वो बहुत दयालु है। काइंड मतलब क्या होता है? दयालु। एंड सिंपल हार्टेड, और सरल हृदय वाली है। Who never behaves badly with anyone, anyone मतलब होता है किसी के साथ, यानी जो, यानी क्या होता है उसका व्यवहार जो है ना बुरा, किसी के साथ भी उसका वो बुरा व्यवहार नहीं करती है, बहुत ही सिंपल हृदय वाली है वो, ठीक है। यहाँ तक हो गया। उसके बाद हम लोग आते हैं she feel disturb when Peggy, she feel disturb when Peggy teases and she replies confidently and courageously, ठीक है, और to what Peggy says to her, ठीक है। इसका मतलब है कि इसका कहने का मतलब है कि जब पैगी उसे छोड़ती है तो उसे परेशानी महसूस होती है और वो पैगी उससे जो भी कहती है उसका वह आत्मविश्वास और साहस में जवाब देती है, ठीक है। बात समझ में आया। उसके बाद है हमारा she wears the same blue faded dress every day, मतलब वह रोज वही नीली फीकी ड्रेस पहनती है। She is very talented and is good at drawings, ठीक है। मतलब वह, है ना, वह बहुत प्रतिभाशाली है और चित्र बनाने में भी अच्छी है, ठीक है। After winning the drawing contest, after winning the drawing contest, drawing प्रतियोगिता जीतने के बाद, she also proved her creative life, ठीक है, जीतने के बाद उन्होंने अपने रचनात्मक जीवन को भी साबित किया है, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट कह रहा है कि she is forgiving and generous as she forgives Peggy and Maddie by giving them her two drawings in which she draws their faces. मतलब वह क्षमाशील और उदार है, है ना, वो क्या है, क्षमाशील और उदार है, उदार है क्योंकि उसने पैगी और मैडी को अपने दो चित्र देकर उन्हें माफ़ कर दिया जिसमें वह उनके चेहरे बनाती है, ठीक है। वो क्या करती है, पैगी और मैडी को गिवन मतलब देना, टू ड्राइंग्स, उसको टू ड्राइंग्स दिया, दो चित्र दिया, in which she drawings their face, कौन सा दिया था, जिसमें उसने उसका चेहरा बनाया था, जिसमें उसने उसका चेहरा बनाया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इसको आप लोगों को याद कर लेना है। जिसका अंग्रेज़ी कमज़ोर है, जिसको जल्दी याद नहीं होता, वो कम से कम आठ लाइन तो ज़रूर याद कर लीजिएगा, और जिसका अच्छा है, जिसको जल्दी याद हो जाता है, तो वो जो है कम आठ लाइन से ज़्यादा याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आठ आठ लाइन का आप लोगों को Character sketch का बैकअप अपने पास रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर मान लो कि अगर गलती से कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए हंड्रेड ड्रेसेस से कि आपको उसका आंसर याद नहीं है, ठीक है, ये बोलना नहीं चाहिए, एक एजुकेटर को बोला नहीं जाता, लेकिन हम आपको एक बात बता रहे हैं, ठीक है। होता क्या है कि जो स्टूडेंट को मान के चलो अगर इसको याद कर लिया है और अगर एग्ज़ाम में आ जाता है कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन आ जाता है जिसको आपने याद नहीं किया है, तो वो यहाँ से हेल्प लेता है, ठीक है, क्योंकि उसने इसको याद करके गया है। और यहाँ से जब वो लिखेगा ना, तो यकीन जानो अगर वो क्वेश्चन आपका चार नंबर के लिए पूछा जाएगा ना तो दो नंबर आपको जरूर देगा, तीन नंबर के लिए पूछा जाएगा ना तो एक नंबर आपको जरूर मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपका नंबर कट जाएगा, ठीक है। तो छोड़ने से तो अच्छा है कि आप कुछ लिख कर आओ, है ना, छोड़ने से अच्छा है तो कुछ लिख कर आओ। तो लेकिन ये इंपॉर्टेंट भी होता है। अगर यही सवाल आ गया Character sketch Wanda को लिखने के लिए आपको आ गया तो पाँच नंबर आपका भैया कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.